नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के ऊपर जो भी हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं उनको हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि एक रैखिक समीकरण क्या है और दो चर वाला रैखिक समीकरण क्या है। तो अगर हम दो चर वाले रैखिक समीकरण की बात करें तो वो कुछ इस रूप में होता है, जहाँ पे हमारे पास जो दो चर हैं वो है x और y और मानक रूप इस समीकरण का है a x plus b y plus c बराबर ज़ीरो, जहाँ पे ये जो गुणांक है ए बी सी ये कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, परंतु a और b का मान साथ में शून्य नहीं होना चाहिए और इसलिए हम यहाँ पे इस बात को गणित से लिखते हैं a square plus b square साथ में शून्य ना हो। अगर एक शून्य होगा तो दूसरे का जो भी मान है उसका तो हमें वर्ग कुछ मिल जाएगा और इसलिए ये योग शून्य तभी होगा जब दोनों शून्य हो। तो अगर हम ये चाह रहे हैं कि ये दोनों गुणांक एक साथ शून्य ना हो तो उसके लिए हमारे पास शर्त हो जाएगी a square plus b square साथ में शून्य ना हो। अब एक हमारे पास अगर इस तरीके का रैखिक समीकरण है तो उसके लिए जो भी हमारे पास मूल होंगे वो होंगे x और y के कोई मान, और क्योंकि ये रैखिक समीकरण है तो ये हमें क्या देगा, ये आलेखीय रूप में हमें एक रेखा देगा और इस रेखा पे जो भी बिंदु हैं, जो भी बिंदु हैं और एक रेखा पे अनगिनत बिंदु हैं, तो वो सारे ही अनगिनत बिंदु जो हैं वो एक दो चर वाले रैखिक समीकरण के हल हो जाएँगे। तो यहाँ पे इस बिंदु पे जो भी आपके पास, यहाँ पे जो इस रेखा पे जो भी बिंदु हैं उनका जो भी x निर्देशांक और y निर्देशांक होगा वो इस रेखा का हल हो जाएगा।
अब यहाँ पे क्योंकि हम बात कर रही हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म की, इसका आशय हुआ कि हमारे पास एक और रैखिक समीकरण होगा जिसमें जो चर हैं वो तो समान ही होंगे, परंतु जो गुणांक हैं वो अलग होंगे। तो दोनों जो हमारे पास यहाँ पे समीकरण हैं, इनके गुणांक अलग अलग करने के लिए आइए। पहले वाले गुणांक को हम यहाँ पे इस तरह से लिख लेते हैं, वन लिख करके और दूसरे वाले गुणांकों को टू करके लिख लेते हैं। और इस बार हमारे पास क्या यहाँ पे शर्त आ जाएगी तो A one B one C one और ए स्क्वायर और B one square A one square B one square और अगर दूसरे समीकरण के लिए कहें तो ए टू बी टू और सी टू कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है और यहाँ पर ए टू स्क्वायर और बी टू स्क्वायर साथ में शून्य नहीं होना चाहिए। अब इस रेखा के लिए भी हमारे पास एक आलेखीय रूप से रेखा मिल जाएगी इस समीकरण के लिए भी। और इस पे भी हमारे पास जो भी बिंदु होंगे वो इस समीकरण का हल होंगे। तो इन बिंदुओं का जो भी x निर्देशांक हो और y निर्देशांक हो, वो हमें बता देगा इस दी गई रेखा का हल। अब अगर हम ये सोचें कि इन दोनों ही रेखाओं के बीच में किस तरीके के संबंध हो सकते हैं। तो पहला संबंध ये हो सकता है कि हमें ये दोनों रेखाएँ किसी एक बिंदु पे प्रतिच्छेद करती नज़र आए, या फिर दूसरा संबंध ये हो सकता है कि ये रेखाएँ जो हैं शुरू से लेके अंत तक समांतर हो। और तीसरा संबंध ये हो सकता है कि ये दोनों रेखाएँ एक दूसरे के ऊपर संपाती हों। तो जैसा भी यहाँ पे हमें संबंध इन दोनों रेखाओं के बीच में मिलेगा, उसके अनुसार हम युग्म के बारे में कुछ कह सकते हैं। जब हमें यहाँ पे प्रतिच्छेद करती हुई दोनों रेखाएँ मिलेंगी, तब तो हम ये कहेंगे कि हमारे पास जो दिया गया समीकरण युग्म है, वो अविरोधी है और ऐसे हालात में हमें सिर्फ़ एक अद्वितीय हल मिलेगा। यानी आपको सिर्फ़ एक x और y का मान मिलेगा जो कि दोनों ही हमारे जो यहाँ पे समीकरण है उस पे सटीक बैठे। अगर आपको ऐसा दूसरा केस मिले जहाँ पे ये दोनों रेखाएँ जो हैं वो समांतर हैं तो आप ये कहेंगे कि ये कहीं पर भी नहीं छुएँगी और ना ही प्रतिच्छेद करेंगी। तो जब ये कहीं पर छुएँगी नहीं या प्रतिच्छेद नहीं करेंगी तो ऐसे युग्म का हम हल नहीं निकाल सकते। और इसलिए हम कहेंगे कि ये एक असंगत समीकरण युग्म है जिसका कोई हल नहीं है। अगर आप तीसरे केस की ओर जाएँ, जहाँ पे आपको दोनों रेखाएँ ऐसी मिल रही हैं जो कि एकदम एक के ऊपर एक यहाँ पे हैं तो हम कहेंगे कि ये रेखाएँ समपाती हैं।
और ऐसे केस में जो आपके पास समीकरण युग्म है, उसे हम कहेंगे आश्रित, डिपेंडेंट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्योंकि हर रेखा पे अनेक बिंदु होते हैं और दोनों रेखाओं के सारे बिंदु जो हैं वो एक के ऊपर एक हैं, इसलिए ऐसे केस में हम कहेंगे कि हमारे पास अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। परंतु अगर आपसे कभी ये प्रश्न पूछ लिया जाए कि आपको दो समीकरण दिए गए हैं, यानी एक समीकरण युग्म दिया गया है और ये कहा जाए कि आप बताइए कि इसके कितने हल होंगे, या फिर आपसे ये पूछ लिया जाए कि किस प्रकार का समीकरण युग्म है तो ऐसा नहीं है कि आपको हर बार जो है उस दिए गए समीकरणों के लिए रेखा खींचनी पड़ेगी, आलेख करना पड़ेगा और तभी आप बता सकते हैं। आप बीजगणितीय रूप से इन समीकरणों को देख करके भी ये बता पाएँगे कि कब रेखाएँ उनकी प्रतिच्छेद करेंगी और उनका एक ही हल होगा, कब रेखाएँ समांतर रहेंगी और कोई हल नहीं होगा, और कब रेखाएँ संपाती होंगी जब आपको अनेक हल मिलेंगे। और उसके लिए हमें क्या करना होगा कि गुणांकों के साथ में कुछ क्रिया करनी रहेगी। तो आप क्या करिए, गुणांकों का अनुपात निकालिए, a1 और a2 का अनुपात, b1 और b2 का अनुपात। अगर ये बराबर नहीं आता है तो आपको दिए गए युग्म का एक ही हल मिलेगा। अगर आप a1 और a2 और b1 और b2 अनुपात को बराबर पाते हैं तो आप c1 और c2 अनुपात निकाल के देख लीजिए। और अगर ऐसा होता है कि ये दोनों तो बराबर हैं मगर c1 और c2 का अनुपात बराबर नहीं है, तो इसका आशय ये है कि आपको कोई हल नहीं मिलेगा और आपकी जो रेखाएँ हैं वो समांतर रहेंगी। और तीसरे हालात में ऐसा होगा कि आपको ये तीनों ही जो अनुपात हैं वो आपस में बराबर मिलेंगे और तब ये रेखाएँ संपाती होंगी, आश्रित समीकरण युग्म होगा और अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। तो यहाँ हमने अभी तक क्या देखा कि अगर आपको दिया गया कोई दो चर वाला समीकरण युग्म है, रैखिक समीकरण युग्म है, तो उसमें हम उसका हल कैसे निकाल सकते हैं ग्राफ की मदद से। तो आपके पास अगर एक हल होगा तो इस तरह का ग्राफ है और आप इस पॉइंट के निर्देशांक निकाल लें इस बिंदु के, तो आपको हल मिल जाएगा। अगर कोई हल नहीं है तो रेखाएँ समांतर मिलेंगी और अनेक हल होंगे, तो फिर आपको इस तरीके की रेखाएँ मिलेंगी और आप इन दोनों में से किसी भी रेखा पे कोई भी बिंदु निकाल लीजिए, वो हल आ जाएगा। आपने ये भी देखा कि आप दिए गए समीकरण युग्म के जो हल हैं वो कितने हैं और समीकरण किस तरीके का है ये बता सकते हैं। किस तरह से, एक तो इन रेखाओं को देख के और दूसरा बीजगणितीय रूप से भी।
परंतु अभी तक हमने ये बात नहीं कही कि हम बीज गणितीय रूप से हल कैसे निकालेंगे। तो हल निकालने के दो तरीके हैं, एक है ग्राफीय तरीका जो आपने यहाँ पे देख लिया, और दूसरा है बीज गणितीय तरीका। और बीज गणितीय तरीके से भी आप हल निकाल सकते हैं। और हल निकालने का आशय क्या है कि x और y का मान ज्ञात करना। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो आपके पास चर पद हैं x और y, उनका मान ज्ञात करना होगा जो कि दोनों ही समीकरण पे सटीक बैठे। और अगर मैं बीजगणितीय रूप से वो हल निकालने की बात करूँ तो हमारे पास तीन विधि हैं, जिसमें पहली विधि है विलोपन विधि, दूसरी विधि है प्रतिस्थापन विधि और तीसरी विधि है वज्र गुणन विधि। तो आइए विलोपन विधि और प्रतिस्थापन विधि को हम अच्छे से समझने के लिए एक युग्म का हल करें। यहाँ पे मैंने दोनों जो युग्म लिए हैं वो एक ही लिए हैं, क्योंकि अगर हम दोनों विधियों से देखें कि हमारे पास जो चर पद के मान आ रहे हैं वो बराबर हैं, तो आपको ये समझने में ज्यादा आसानी होगी। तो चलिए आइए हल करते हैं विलोपन विधि से। तो जैसा कि नाम हमें यहाँ बता रहा है कि एक चर पद जो है वो विलुप्त हो जाता है, और विलुप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हमें पहले चर पदों के गुणांक, किसी भी एक चर पद के गुणांक को बराबर करना पड़ेगा और फिर हम उसका बीजगणितीय जो है वो अंतर ले लेंगे। तो मान लीजिए कि मैं अपने पहले समीकरण को, पूरे ही समीकरण को दो से गुणनफल कर दूं तो मुझे जो नया समीकरण मिल जाएगा, या फिर कह लें पहले समीकरण का जो नया रूप मिल जाएगा वो होगा two x plus two y, और पांच को अगर हम दो से गुणनफल करेंगे तो दस। और अब अगर मैं यहाँ पे इन दोनों ही समीकरण का अंतर ले लूं, यानी जो दूसरा समीकरण दिया गया था और जब मैंने गुणनफल कर लिया तो उसके बाद जो मुझे नया रूप मिला पहले गुणन, पहले समीकरण का, इन दोनों का अगर मैं अंतर ले लूं तो देखिए यहाँ पे x जो है वो विलुप्त हो गया। अब minus three y minus two y करेंगे तो माइनस फाइव वाई आएगा और फोर माइनस टेन करेंगे तो माइनस सिक्स आएगा। अगर मैं इस पूरे ही समीकरण में माइनस फाइव से भाग दे दूं तो बाईं तरफ वाला माइनस फाइव जो है वो चला गया और इधर आ जाएगा मेरे पास छह बटे पाँच। अब क्योंकि मेरे पास छह बटे पाँच आ गया और मुझे x का मान निकालना है तो पहले वाले जो मेरे पास समीकरण था उसमें मैं इसको रख देती हूँ, तो x प्लस छह बटे पाँच का मान पाँच आ गया। अगर दोनों तरफ हम छह बटे पाँच को यहाँ घटा दें तो हमारे पास ये आ जाएगा पच्चीस में से छह गया तो बचा उन्नीस और पाँच। ये मैंने कैसे किया, एलसीएम की विधि से पाँच और एक का एलसीएम पाँच आया, पाँच को अगर पाँच से गुणनफल किया तो पच्चीस, पच्चीस में से छह गया तो उन्नीस। तो अभी हम एक बात ये देखेंगे कि हमने विलोपन विधि से जो अचर पद हैं विलोपन विधि से जो चर पद हैं उनका मान निकाला। और क्या ये मान अगर हम प्रतिस्थापन विधि का प्रयोग करें तो वही आएगा? तो चलिए आइए इस बात को समझते हैं। और प्रतिस्थापन विधि जैसा कि नाम बता रहा है, हम कोई भी एक यहाँ पे जो चर पद है उसका मान निकालेंगे दूसरे पद के, यहाँ पे दूसरे जो पद है, चर पद है उसके रूप में। तो अगर हम x का मान निकाल लें तो वह आ जाएगा फाइव माइनस वाई। और अब हम जो ये हमारे पास आया है इसको प्रतिस्थापित कर देते हैं दूसरे समीकरण में। तो दो से हमें गुना करना है five minus y minus three y और ये बराबर चार हो गया। और अब आपके पास ये एक रैखिक समीकरण आ गया। और अगर हम यहाँ पे इसका हल करें, इसे सुलझाएं तो दो से पांच का गुणनफल दस minus two y minus three y और ये हो गया बराबर चार के, और ये हो गया टेन माइनस फाइव वाई बराबर चार के। अगर मैं दोनों तरफ दस को घटा दूं तो माइनस फाइव वाई हो जाएगा माइनस टेन और प्लस फोर जो कि माइनस सिक्स होता है। और अब फिर से अगर मैं माइनस फाइव से पूरे समीकरण को भाग दे दूं तो ये छह बटे पाँच आ गया। तो y का मान आ गया छह बटे पाँच और x के लिए मुझे पाँच में से y यानी छह बटे पाँच को घटाना है, जो कि फिर से मेरे पास उन्नीस बटे पाँच आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने कैसे कितनी आसानी से फिर से x और y का मान निकाल लिया और आप देख सकते हैं कि दोनों ही विधियों से जो x और y का मान आया वो बराबर है। यहाँ पे मैं आपको एक छोटी सी टिप्पणी देना चाहती हूँ कि प्रतिस्थापन विधि अच्छी विधि है, आपको काफी आसानी से ये भी हल दे देती है, मगर आप इसका प्रयोग तब ज्यादा करें जब दोनों में से किसी भी एक चर का जो गुणांक है वो प्लस वन हो या माइनस वन हो, क्योंकि उस स्थिति में आपको इस तरीके का जो प्रतिस्थापन है वो करने में आसानी होगी। विलोपन विधि मुझे सबसे अच्छी और सबसे आसान और सबसे तेज विधि लगती है। बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है कि कौन सी विधि उपयोग करें, आपको जो भी आसान लगे और आप प्रश्न में इस्तेमाल कर सकते हैं। और खास बात और अच्छी बात यह है कि हर प्रश्न में हर विधि जो है वो सार्थक होगी और सही उत्तर ही आपको देगी। इसके बाद हमने ये भी देखा कि कि कुछ हमारे पास ऐसे भी जो युग्म हैं वो देखने में लग सकते हैं कि रैखिक ना हो, मगर हमारे पास वो युग्म बदले जा सकने वाले होंगे। तो जैसे कि अगर मैं आपको दो रैखिक समीकरणों के बारे में बताऊं जो कि two by x plus three by y equals to thirteen है और दूसरा आपको दिया गया है रैखिक समीकरण यहाँ पे इस युग में five by x minus four by y बराबर माइनस टू।
तो अगर आप एकदम से इस पे ध्यान दें तो आपको लगेगा ये तो रैखिक समीकरण युग्म नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जो चर पद है वो हर में आ रहा है। परंतु मैं आपको बता दूँ कि इस जो तरीके से आपको ये प्रश्न दिया गया है, ये असल में जो युग्म है ये इस तरीके से है कि आप इसे एक रैखिक समीकरण युग्म में बदल सकते हैं। और अब ये प्रश्न आता है कि वो कैसे? तो आप अगर यहाँ पे इन दोनों में ही एक सब्स्टिट्यूशन कर दें, या मैं कहूँ प्रतिस्थापन कर दें कि P जो है वो बराबर है वन बाई एक्स के और Q जो है वो बराबर है वन बाई वाई के। तो आपके पास अब जो नए समीकरण आएँगे वो हो जाएँगे two p plus three y बराबर sorry two p plus three q बराबर थर्टीन, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा five p minus four q बराबर माइनस टू। और अब तो ये बिल्कुल आसानी से मानक रूप से मेल खाता हुआ आपको समीकरण का रूप मिल गया। तो आप इसको हल करके p और q का मान निकाल लें और उसके बाद आप उसका व्युत्क्रम लेकर के x और y का मान निकाल लें। तो ये किस तरीके का एक युग्म आपको दिया गया था? दो चरों का वैसा रैखिक समीकरण युग्म जो बदला जा सके एक मानक रूप में। और चलिए आइए यहाँ पे हम इसको हल करने का ही प्रयास कर लेते हैं। तो क्योंकि आपके पास यहाँ पे दो समीकरण आ गए और आप इसको किसी भी विधि से हल करिए, चाहे विलोपन विधि से चाहे प्रतिस्थापन विधि से। तो चलिए आइए इसे विलोपन विधि से हम हल करते हैं और ऐसा करते हैं कि पहले वाले जो हमारे पास ये समीकरण है इसको हम चार से गुना कर लें तो हमारे पास आ जाएगा आठ पी प्लस बारह क्यू और अगर हम तेरह को चार से गुना करेंगे तो बावन। और ऐसा करते हैं कि इस वाले को हम गुना कर लेते हैं तीन से। तो एक बार मैं लिख लेती हूँ कि इस युग्म, इस समीकरण को मैंने चार से गुना किया और इस समीकरण को मैंने तीन से। तो अगर हम इसको तीन से गुना करेंगे तो यह आ जाएगा पंद्रह पी माइनस बारह क्यू बराबर माइनस छः। और अब अगर आप इन दोनों ही समीकरणों को सीधा सीधा योग कर दें तो ये आ जाएगा तेईस क्यू और ये यहाँ से कैंसिल हो गया और बावन में से छह अगर चला गया तो छियालीस आ गया। इस समी
में अगर हम दोनों ही तरफ तेईस से भाग दे दें तो q बराबर छियालीस बटे तेईस जो कि दो आ जाएगा।
तो q का मान हमें यहाँ पे दो मिल गया। और जब हम इसमें से जो पहला ये समीकरण था यहाँ पे दो को रख देंगे तो देखिए क्या होगा, टू पी प्लस थ्री और q का मान दो बराबर तेरह, ये हो गया टू पी प्लस छः बराबर तेरह। फिर टू पी को अगर हम दोनों तरफ यहाँ पे छः से घटाएं तो सात, और अगर पूरे समीकरण में दो से भाग दें तो सात बटे दो। अभी आपका प्रश्न नहीं हल हुआ क्योंकि आपने P और Q का मान निकाला। प्रश्न में तो जो हमें चरपद दिए गए थे वो थे x और y। तो अगर हम यहाँ पे x का मान निकालना चाहें तो वो ये व्युत्क्रम हो जाएगा p का, यानी दो बटे सात, और अगर हम y का मान निकालना चाहें तो वो व्युत्क्रम हो जाएगा q का, जो कि हो जाएगा एक बटे दो। तो इस प्रकार से हमने हल करके जो चर पद थे यहाँ पे x और y वो निकाल लिए। यहाँ पे जो बात समझने वाली वो थी वो ये कि इन समीकरण युग्म को देख के हमें ऐसा नहीं लग रहा था कि ये रैखिक समीकरण युग्म है दो चर वाला, परंतु अगर हमने यहाँ पे थोड़ा सा इसमें चेंज कर दिया तो हम इसको हल कर पाए। तो मुझे आशा है कि मैंने आपको इस वीडियो में जो भी बातें बता वो आपको अच्छे से समझ आई होंगी।